नमस्कार, सत्संग संदेश में आपका स्वागत करती हूँ, मैं हूँ योगिता सिंग दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होई हम मनुश्यों की प्रवर्ती बहुत आत्म केंदरत होती है, सिर्फ अपने बारे में ही सोचने में हम अपना संपूर्ण जीवन व्यतीत कर देते हैं प्रभु के बारे में तो हम तब सोचते हैं, जब हमें कोई दुख या कोई समस्या घेरने लगती है अगर हम अपनी दिन्चर्या में ही प्रभु को शामिल कर लेंगे, तो दुख और संकटों से वो हमेशा हमारी रक्षा करेंगे हमारे इस कारिक्रम का मकसद भी आपको आपके आराध्य के साथ जोड़ना है आज सत्संग संदेश में हम आपको सुनाएंगे भोलेनाथ और मापारवती की एक अद्भूत वता उसके बाद आपको स्वस्त रहने के लिए देंगे आईरुवेद से जूड़ी जानकारियां और योग के माध्यम से जीवन में एक कागरता बनाने का सिखाएंगे आपको सुलब तरीका और आखिर में जानेंगे कि इस सब्ता कौन से तेवहार और व्रत आने वाले हैं धर में आज बताएंगे कि आखिर शिव जी ने क्यों ली माता पारवती जी की परिक्षा आईरुवेद में आचारिय बालकृष्ण जी से जानेंगे दूब के आशधियगुन योग और अम्रित में बाबा राम देव जी बताएंगे एकागरता को बनाए रखने के आसान तरीके और साथ ही सत्संग संदेश में जानेंगे इस सब्ता पढ़ने वाले व्रत और त्योहारों के बारे में यू तो भगवान शिव को प्रसंद करना बहुत सरल है उन्हें तो देवी देवता से लेकर मनुशे यहां तक की राक्षस भी प्रसंद करके अपना मन चाहा वर मांग लेते थे पर माता पारवती जो शिव जी को पती रूप में प्राप्त करना चाहती थी शिव जी ने उनका ही इमतहान ले लिया वैसे तो शिव जी बहुत जल्दी मान जाते हैं पर यहां बात उनके विवाह की थी ना तो आए सुनते हैं क्या थी पूरी कथा माता पारवती ने भगवान शिव को पती रूप में पाने के लिए गोर तपस्या की यूँ तो शिव जी उनकी तपस्या से प्रसन्न हो चुके थे किन्तु आश्वस्त नहीं थे तब शिव जी ने उनकी और परिक्षा लेने के लिए सब्त रिशियों को पारवती जी के पास भेजा सब्त रिशियों ने शिव जी के सैक्णों आवगुण गिनाय पर पारवती जी को महादेव के अलावा किसी और से विवह करना मन्जूर नहीं था विवह से पहले सभी वर अपनी भावी पत्नी को लेकर आश्वस्त होना चाहते हैं इसलिए शिव जी ने स्वैम पारवती जी की परिक्षा लेने की ठानी भगवान शंकर प्रकट हुए और पारवती को वर्दान दे कर अंतर दिहान हुए जहां वो तब कर रही थी वहीं पास के तलाब में मगरमच ने एक लड़के को पकड़ लिया लड़का जान बचाने के लिए चिलाने लगा पारवती जी उस बच्चे की चीक सुनकर तलाब पर पहुँची वहां मगरमच लड़के को तलाब के अंदर खीच कर ले जा रहा था लड़के ने रोते हुए कहा मेरे तो माबाब भी नहीं है ना कोई मित्र, माता, आप मेरी रक्षा करें पारवती जी ने मगरमच से लड़के को छोड़ देने की गुहार लगाई मगरमच बोला, दिन के छटे पहर में जो मुझे मिलता है उसे अपना आहार समझ कर सुईकार करना मेरा नियम है पारवती जी ने विनिती की, तुम इसे छोड़ दो बदले में तुम्हें जो चाहिए वो मुझे से कहो मगरमच बोला, एक ही शर्ट पर मैं इसे छोड़ सकता हूँ यदि आप अपने तप का फल मुझे दे सकें, तो मैं इसे छोड़ दूँगा पारवती जी बिना समय गवाए तयार हो गई मगरमच ने समझाया कि हजारों वर्षों की तपस्या का फल सिर्फ एक अंजान बालक के लिए वेर्थ करना हितकर नहीं है पर मा पारवती अपने वचनों पर अडिग रही मगरमच ने पारवती जी से तब दान करने का संकल्प करवाया तब का दान होते ही मगरमच का देह तेज से चमकने लगा उसने फिर चेताया माता पारवती को कि अगर वो चाहे तो अपने भूल सुधार सकती है जीवन भर की पूंजी एक बच्चे के लिए वेर्थ ना करें पारवती जी ने कहा कि तब तो पुनहे कर सकती हूँ किन्तु यदि तुम इस लड़के को निगल जाते तो क्या इसका जीवन वापस मिल जाता देखते ही देखते वो लड़का और मगरमच लुप्त हो गए पारवती जी ने फिर से तब करने का विचार किया क्योंकि अपने तब के फल का दान कर चुकी थी भगवान शिव प्रकट होकर बोले पारवती तुम्हे पुनहे तपस्या करने की आवश्यक्ता नहीं है क्योंकि मगरमच और लड़के दोनों रूप में मैं ही था तुम्हारा चित दूसरों के प्रती सुख दुख का अनुभव करता है या नहीं इसकी परिक्षा के लिए ये लीला रची तुमने अपना तब मुझे ही दिया है इसलिए अब और तब करने की जरूरत नहीं मा पारवती की तपस्या से प्रसन्न हो शिवजी ने उनसे ही विवह करने का विश्वास जताया और फिर अंतर ध्यान हो गए हमारे ग्रंतों में कई ऐसे अद्भुत प्रसंग हैं जिनका श्रवन करना बेहद रुचिकर लगता है शिवजी और माता पारवती की इस लीला के पश्चात चलिए आपको स्वस्त रहने के सरल नुस्खे जानने के लिए ले चलते हैं विख्यात आयरुवेदाचारे बालकृष्ण जी के सानिध में जहां आज वो हमें दूब के औशदिय गुणों से अबगत करवाएंगे दूरवा यनि दूब घास दूब घास के नाम से हम इसको जानते हैं इस तरह की जो रिव्य घास है ये आननदाएक घास है सुबह सुबह ये आप नंगे पैर इस घास पर घुमते हैं तो उससे आपके आँखों को मिलेगी रोसनी उससे आपके स्नायू को मिलेगी ताकत और आप देखते हैं जब इस घास में जब ओर्ष पड़ी होती है कितना सुन्दर लगता है चोटे-चोटे अगवार ने जैसे मोती वीखर रखे हों बहुती अन्हद आता है बहुती अच्छा लगता है तो सिर्प चलने मात्र से नेत्र जोती बढ़ती है और यदि आपको हमेश सर में एक जो stress level बढ़ा हुआ है तनाब बढ़ा हुआ है तो उसके लिए एक इसका बहुती दिव्यो प्रयोग है बहुत अच्छा प्रयोग है यदि आप दुब घास को पीस करके अधी पैरों में लगा लेते हैं तो उससे जो मस्तिस्क के अंदर जो उथल-पुथल है जो दुब घास को पीस करके इसमें थोड़ा चुना मिला करके तो यह आप अपने सर में लेप लगा लेते हैं तो यह बहुती अच्छा बहुती सुन्दर प्रयोग है आपकी सरदर्द के लिए इसके अधी रिक्त आँख के रोगों पर आँख आपकी दुख रही है तो उसके दुब घास को पीस करके इसकी लोगदी बना करके टिकिया बना करके उस टिक्की को आप आंक में रखकरके पट्टी बांद सकते हैं उससे जो आपकी आँखों की लाली है आँखों का दर्द है उसमें इस से लाप हो जाता है बहुती अच्छा प्रयोग है बस यह ध्यान ध भूमी थोड़ी सी साफ सूत्री होनी चाहिए आसपास में ज्यादा गंदगी नहीं होनी चाहिए गंदा पानी जमा हुआ हो ऐसी जगह नहीं होनी चाहिए इसका आप विशेश ध्यान रखें क्योंकि जो गंदी जगह पर उगी हुए ओष्टियां हैं उस भूमी के तत्तों म होगा कि दूब में भी औशदिय गुन है जबकि अब तक तो हम दूब का उपयोग पूजा पाठ में ही क्या करते थे वाकई प्रकृति ने खुले हाथों से अपनी संपदा हमें दी है इसका इस्तमाल कैसे करें यह देखने वाली बात है आयरुवेद के बाद बात करते हैं योग की जीवन के किसी भी शेत्र बे सफलता पाने के लिए एकागरता का होना बेहद आवश्यक है लेकिन कई बार बहुत कोशिशों के बाद भी कॉंसेंट्रेशन यानि एकागरता नहीं बन पाती इस समस्या के समाधान के लिए आये जानते हैं योग अम्रित में स्वामी पुरी लॉस्की प्रब्लम उम्र बढ़ने के साथ अक्सर सभी इसकी शिकार हो जाते हैं किसी-किसी बच्चे की भी मेमोरी वीक होती है उनका IQ लेवल कम होता है एकागरता भी कम होती है भस्त्री का कपाल अभाति से लेकर के अनुलो मिलो म्रामर उद्गीत सभी जो प्रण करना आप करेंदे लिए वीकारता है इसलिए बस्तिक प्रणायम बच्चों को भी दो मिनट बढ़ों को पांच मिनट कपाल भाति प्रणायम दस-15 मिनट करना और हो सके तो बाही प्रणायम भी कर लेना और गले ठैड़ के लिए उज़ा प्रणायम करें तो बात अच्छी बात है आके बंद करके आप दस मिनट कपाल भाती दस मिनट अनुलोम मिलोम और पांस से दस ग्यारे बार तक भ्रहम रुद्गीत प्रणायम कीजिए मैवनुलोस की प्रॉब्लम से आप पूरी तरह से मक्त हो जाएंगे मस्तिस्क जादा ही वीक है तो आप मेधावटी एक एक गोली सुबह साम ले सकते हैं जादा ही मस्तिस्क में दुरबलता है तो आप दो दो गोली भी खा सकते हैं बादाम रोगन आप ले सकते हैं दूद के साथ बादाम आप रात को भीको की सुबह खाल पेट ले सकते हैं अकरोट आप खा सकते हैं बादाम अकरोट मस्तिस्क के ल है वो आप पाउडर करके ऐसे दूद्या पाने की साथ ले सकते हैं वचा अरवेद में मस्तिस के लिए बहुत अच्छे होती है उसका भी एक दो ग्रम जा है पाउडर आप दूद्या पाने की साथ ले सकते हैं गाय का दूद और गाय का घी ये मस्तिस के लिए बहुत अच्छ अब बात करते हैं इस सब्ता हमें आने वाले व्रत और तेवहारों की जो हमारे जीवन को उल्ला से भर देते हैं 22 जुलाई प्रथम सावन सोमवार व्रत 23 जुलाई मंगला गौरी व्रत 28 जुलाई कृष्ण एकादशी व्रत और तेवहारों की जानकारी के साथ ही अब आपसे विदा लेने का वक्त आ गया है आपसे अगले सब्ता फिर मिलेंगे और साजह करेंगे धर्म, आथ्यात्म और स्वास्ते की जानकारियां अगर आपके पास भी कुछ सवार या कोई जानकारी है तो वो आप हमारे साथ साजह कर सकते हैं info at the rate sanskargroup.in पर आज के लिए इतना ही नमस्कार